नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम डिस्कस करेंगे इंडियाज़ मैनुअल स्कैवेंजिंग प्रॉब्लम के बारे में। देखिए, पर्टिकुलर टॉपिक आपके यूपीएससी मेंस की पर्सपेक्टिव में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको मेंस में मैनुअल स्कैवेंजिंग प्रॉब्लम से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आंसर करना पड़ा तो आप इस पर्टिकुलर पीपीटी में जितने पॉइंट्स मैं बोलूँगा वो यूज़ कर सकते हो। कुछ स्टैटिक डाटा है स्कैवेंजिंग से रिलेटेड, कितने डेथ रिपोर्ट हुआ है, गवर्नमेंट की तरफ से क्या क्या पॉलिसी आया है मैनुअल स्कैवेंजिंग को एलिमिनेट करने के लिए, वो सारी चीज़ें हम आज इधर डिस्कस करेंगे। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले what is manual scavenging? It can be defined as the removal of human excrement from public streets, dry latrines, cleaning septic tanks, gutters, sewers etcetera. देखिए, सेप्टिक टैंक्स को क्लीन करवाना, पब्लिक स्ट्रीट्स में dry latrines, gutters, sewers, drainages वगैरह क्लीन करवाना, ये सब काम आप मैनुअल स्कैवेंजिंग बोल सकते हो। इंडिया में कई सारे लोग मैनुअल स्कैवेंजिंग जैसे काम करते हैं। इंडिया में ये जो प्रैक्टिस है it is driven by caste, class and income divides. अगर आप पुराने ज़माने से देखोगे, एक पर्टिकुलर कास्ट के लोग ये काम करते हुए आया है। देखिए, एक फेमस ऑथर हाश मांटर ने मैनुअल स्कैवेंजिंग के बारे में क्या बोला है। 1947 में इंडिपेंडेंस मिलने के बाद अभी भी अगर मैनुअल स्कैवेंजिंग जैसा काम इंडिया में हो रहा है तो it is one of the modern India's great shames and the most degrading surviving practice of untouchability in the country. देखिए, तो आज इस वीडियो में हम मैनुअल स्कैवेंजिंग से कितने डेथ हुआ है इंडिया में और गवर्नमेंट की पॉलिसीज क्या क्या रहा है मैनुअल स्कैवेंजिंग को एरेडिकेट करने के लिए, वो डिस्कस करेंगे। अब देखिए देखिए एक नेशनल सर्वे हुआ था 18 स्टेट्स में। इसमें से ये पता चला जनवरी 31 2020 के हिसाब से देश में 48,345 मैनुअल स्कैवेंजर्स है और सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में है। 2018 का डाटा है ये 29,923 पीपल। अब कितने डेथ हुआ है ये भी हम देखेंगे। पिछले कुछ सालों में ये जो मैनुअल स्कैवेंजिंग डेथ इंक्रीज हुआ है एंड 2019 में सबसे ज़्यादा मैनुअल स्कैवेंजिंग डेथ देखने को मिला 110 workers while cleaning sewers and septic tanks. अब दोस्तों, why it is still a problem in India? देखिए, मैनुअल स्कैवेंजिंग को 2013 में गवर्नमेंट ने बैन किया था, पर अभी भी इंडिया में मैनुअल स्कैवेंजर्स है। जैसे मैंने आपको इस स्लाइड में बोला था, जनवरी 2020 के हिसाब से 48,345 मैनुअल स्कैवेंजर्स इंडिया में आइडेंटिफाई किया है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? इसके लिए दो मेन रीज़न है दोस्तों। सबसे पहला रीज़न ये है, ये जो मैनुअल स्कैवेंजिंग करने वाली जो कम्युनिटी है वो मैक्सिमम दलित कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं and they are the most disadvantaged and most impoverished communities to exist. आप इन्हें दूसरे काम करने के लिए कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिलता है। मेरा कहने का मतलब है, हमारी सोसाइटी का ये जो एटीट्यूड है ना, ये जो मैनुअल स्कैवेंजर्स की तरफ, वो काफ़ी बुरा है, जिसकी वजह से उन्हें और कोई काम मिलता ही नहीं है।
और ऊपर से इंडिया में आज भी ऐसे कई लैट्रिन्स है जो ओपन ड्रेन से कनेक्टेड है। कई सारे घर में या फिर फ्लैट्स में ऐसे सेप्टिक टैंक्स है that need regular manual cleaning. देखिए सेप्टिक टैंक दो तरीके का होता है, एक सिंगल टैंक का, डबल टैंक का। डबल टैंक वाला जो सेप्टिक टैंक में इतना प्रॉब्लम नहीं है, उसे मैनुअल क्लीन करना नहीं होता है। पर जो सिंगल टैंक वाला सेप्टिक टैंक है, मतलब इंडिया में 50% से ज़्यादा ये जो सिंगल टैंक वाला सेप्टिक टैंक होगा उसका मैनुअल क्लीनिंग करवाना पड़ता है। आप देखिए मैनुअल क्लीनिंग करने के लिए कोई ना कोई तो चाहिए ना, और ये जो दलित कम्युनिटी के जो पर्टिकुलर कास्ट के लोग हैं उनके पास दूसरा कोई काम तो नहीं है, तो उन्हें बुलाएगा, पैसे दे देगा तो वो आएगा ही आएगा। तो this is the main problem. तो सबसे पहले गवर्नमेंट को कुछ एक्शन लेना चाहिए। ये जो ओपन ड्रेन में जितना लैट्रिन्स कनेक्टेड है ना वो तो ठीक करो, और ये जो सिंगल टैंक वाला सेप्टिक टैंक है उसे भी बैन करो, तब ऑटोमेटिकली काम बंद हो जाएगा। ऊपर से अगर कोई किसी से काम करवा भी रहा है दैट गोस अंडर रिपोर्टेड, कोई रिपोर्ट ही नहीं करते क्योंकि सबको ये काम करवाना होता है। देखिए दोस्तों, जिसको एक्शन लेना चाहिए उसका घर में भी तो लैट्रिन होगा ना। तो देखिए मैंने जैसे बोला इंडिया में 50% से ज़्यादा लैट्रिन्स कुछ तो ओपन ड्रेन से कनेक्टेड है, किसी का सिंगल टैंक वाला सेप्टिक टैंक है, तो इनको भी अपना जो एक्सक्रीट है वो तो साफ करवाना ही पड़ेगा, तो वो कहाँ रिपोर्ट करेगा। देखिए सबको क्या है ना, कोई ना कोई तो चाहिए अपना गंदगी साफ करने के लिए, इसलिए ये क्राइम जो है ये अंडर रिपोर्टेड रहता है। अब ये फोटो देखिए दोस्तों, इस डाटा से आपको पता चलेगा कितना मैनुअल स्कैवेंजिंग डेथ हुआ है एक एक स्टेट में। वैसे मैक्सिमम स्टेट का डाटा अवेलेबल नहीं है क्योंकि देखिए ऑलरेडी ये बैंड है, अब इसका डाटा कलेक्ट करना भी मुश्किल हो जाता है, ये क्राइम जो है अंडर रिपोर्टेड रहता है। फिर भी जितने डाटा अवेलेबल है उससे ये पता चला तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा मैनुअल स्कैवेंजिंग डेथ रिपोर्ट हुआ है, गुजरात में सेकंड है 162, फिर छत्तीसगढ़ में केवल एक ही रिपोर्ट हुआ, त्रिपुरा में दो रिपोर्ट हुआ। मैक्सिमम स्टेट्स का डाटा तो अवेलेबल ही नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है उधर मैनुअल स्कैवेंजिंग डेथ हो नहीं रहा है। अब दोस्तों गवर्नमेंट की तरफ से क्या-क्या पॉलिसीज रहा है मैनुअल स्कैवेंजिंग को एरेडिकेट करने के लिए। सबसे पहले 2013 वाला act, the prohibition of employment as manual scavengers and their rehabilitation act 2013। इसका ऑब्जेक्टिव ये है to eliminate insanitary latrines alongside tracking the rehabilitation of manual scavengers in other occupations and conducting periodic surveys. देखिए ये जो एक्ट है इसका ऑब्जेक्टिव ये है, एक तो मैनुअल स्कैवेंजिंग को बैन किया गया, ऊपर से जितने मैनुअल स्कैवेंजर्स है इन्हें रिहैबिलिटेट करना है, इन्हें दूसरे कोई ऑक्यूपेशन में इन्वॉल्व करवाना है, एंड पीरियोडिक सर्वेस भी होता है। And to eliminate this practice the act has provisions for stringent penalties also for direct और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट। अगर कोई मैनुअल स्कैवेंजर्स को या फिर मैनुअल स्कैवेंजर से काम करवा रहा है, इसके अगेंस्ट स्ट्रिंजेंट पेनाल्टीज भी होगा। पर होगा कहाँ दोस्तों, क्योंकि मैक्सिमम क्राइम तो अंडर रिपोर्टेड रहता है, जैसे मैंने आपको पिछली स्लाइड में बोला। और क्या है, नेशनल सफाई कर्मचारी फाइनेंस एंड डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन करके एक एजेंसी है, इन्होंने कई सारे प्रोग्राम्स इंप्लीमेंट किया है to prevent manual cleaning for sewers and septic tanks. देखिए दोस्तों होता क्या है, पहले सैनिटेशन वर्कर्स को प्रैक्टिकली सेप्टिक टैंक्स के अंदर या फिर ड्रेनेज के अंदर घुसना पड़ता था और हाथों से सब कुछ साफ करना पड़ता था।
अब इसे अवॉइड करने के लिए ये जो N S K F D C है, ये कई सारे प्रोग्राम इंप्लीमेंट किया, जिसमें कई सारे मॉडर्न इक्विपमेंट्स लेके आया और ट्रेनिंग दिलाया इन वर्कर्स को, ताकि वो प्रैक्टिकली अंदर घुसने की ज़रूरत नहीं है, इस मशीन की सहायता से सब कुछ वो निकाल पाएगा। तो ये भी तो सही है। आप देखिए इसके लिए कई सारे related equipments, machines and vehicles खरीदने के लिए 50 लाख तक कंसेशन लोन्स प्रोवाइड करते हैं N S K F D C under the Swachhata Udyami Yojana. तो दो चीज़ आपको याद रखना है, एक तो एक एजेंसी है N S K F D C करके और स्वच्छता उद्यमी योजना करके एक प्रोग्राम है जिसमें 50 लाख तक कंसेशनल लोन्स प्रोवाइड करते हैं सैनिटेशन वर्कर्स के लिए। और भी है self employment scheme for rehabilitation of manual scavengers S R M S. ये क्या है? देखिए, अगर कोई सैनिटरी वर्कर और देयर डिपेंडेंट कोई सैनिटेशन रिलेटेड प्रोजेक्ट्स खुद शुरू करना चाहता है तो उनको गवर्नमेंट की तरफ से कैपिटल सब्सिडी मिल जाएगा 5 लाख तक का। फिर है recognition of prior learning programme. ये बेसिकली एक स्किल ट्रेनिंग प्रोग्राम है दोस्तों। अगर कोई candidate mechanist cleaning and safety precautions के बारे में सीखना चाहता है तो उनको गवर्नमेंट की तरफ से free of cost skill training दिया जाएगा। देखिए, the candidates are taught about mechanist cleaning, safety precautions for safe and healthy cleaning of sewers and बोला था स्वच्छता उद्यमी योजना के अंडर काफ़ी सारे related equipments, machines and vehicles खरीदने के लिए उन्हें 50 लाख तक का कंसेशनल लोन्स दिया जाएगा। आप देखिए, ये जो recognition of prior learning programme के थ्रू ये सब मशीन्स एंड इक्विपमेंट्स कैसे यूज़ करना है, सेफ्टी प्रिकॉशंस क्या क्या लेनी चाहिए, वो सबके बारे में फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग भी दिया जाएगा। फिर देखिए, अर्बन लोकल बॉडीज़ में कई सारे वर्कशॉप्स, ट्रेनिंग वर्कशॉप्स भी ऑर्गेनाइज किया जाएगा, जिसमें अर्बन लोकल बॉडीज़ के officers, engineers, sanitary inspectors, supervisors वगैरह शामिल होंगे। अब देखिए, स्वच्छ भारत अभियान वर्सेस मैनुअल स्कैवेंजिंग। देखिए, हमारे देश में स्वच्छ भारत अभियान करके एक ज़बरदस्त प्रोग्राम इंप्लीमेंट हुआ है। इसके बावजूद ये मैनुअल स्कैवेंजिंग का प्रॉब्लम क्यों है, ये हम चेक करेंगे। देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये क्लेम करते हैं स्वच्छ भारत अभियान के अंडर 2014 से 1000 लाख टॉयलेट्स बनवाया है। मतलब हमारे देश में 95% ऑफ हाउस होल्ड्स के पास टॉयलेट फैसिलिटी है। बहुत अच्छी बात है, पर प्रॉब्लम तो अब है दोस्तों, जितने भी टॉयलेट्स कंस्ट्रक्ट किया है ना, they are connected either to twin pit, नहीं तो septic tanks with soak pit, नहीं तो सिंगल पिट्स, और are connected to sewerage lines. आप देखिए दोस्तों, प्रॉब्लम अब आ रहा है। जितने toilets septic tank with twin pits में कनेक्टेड है ना, उसी में मैनुअल क्लीनिंग की जरूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिकली क्लीन हो जाता है। बाकी जितने सिंगल पिट वाले हैं ना दोस्तों, उसमें जो फीकल मैटर है वो after a period of time manually clean करना पड़ता है। समझ गए आप? आप देखिए, national annual rural sanitation survey हुआ था 2017-18 में, उसमें ये बोला 13% of the toilets constructed had twin pits, 38% were equipped with septic tanks with soak pits and 20% had single pits. देखिए, ऑलरेडी जो 13% है उसी में मैनुअल क्लीनिंग नहीं करना होता है, बाकी जितने टॉयलेट्स हैं ना उसमें मैनुअल क्लीनिंग करवाना पड़ता है। समझ गए आप? आप देखिए, आप रूरल एरियाज में जितने टॉयलेट्स बनवाया है गवर्नमेंट ने स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत अभियान के अंडर, अब उसमें जहां मैनुअल क्लीनिंग करवाना है उसका दो ऑप्शन है, या तो सक्शन पंप्स यूज़ करो, मतलब जितने ये स्कैवेंजिंग ड्यूटी करते हैं वो अपना इक्विपमेंट ले आके सक्शन पंप्स डाल के पूरा जो फीकल मैटर है उसे सक कर सकता है, मतलब इसी तरह उन्हें अंदर जाने की जरूरत नहीं सेप्टिक टैंक का। पर देखिए, Due to the low availability of suction pumps at the village level for mechanical extraction, it is obvious that most of these toilets in rural areas would be cleaned manually. आप देखिए रिमोट एरियाज में ये सक्शन पंप्स की अवेलेबिलिटी कम है, इसलिए क्या होता है ये जो manual स्कैवेंजिंग करवाना पड़ता है। तो गवर्नमेंट को ये भी इंश्योर करना चाहिए था जितने भी टॉयलेट्स उन्होंने कंस्ट्रक्ट करवाया वो सारे ट्विन पिट वाला होना चाहिए था। तो ये तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, तो manual स्कैवेंजिंग कहां से बंद होगा, समझ रहे हो ना आप। तो दोस्तों finally what is the way forward. देखिए गवर्नमेंट ने manual स्कैवेंजिंग को कब का बैन करके रखा है, पर अभी भी इंडिया में significant proportion of toilets manually clean होता है, तो फिर फायदा क्या हुआ? तो what is the way forward, हम क्या कर सकते हैं? देखिए सबसे पहले सोसाइटी का जो एटीट्यूड है वो चेंज करना पड़ेगा। सोसाइटी में मैक्सिमम यही सोचती है कि कुछ लोग यही काम के लिए बना है, तो फिर उनका ग्रोथ कैसे होगा, उनका लाइफ कैसे इंप्रूव होगा। देखिए हमें एक discrimination free secure and alternate livelihood उनके लिए इंश्योर करके देना है। गवर्नमेंट की तरफ से जितने भी प्रोग्राम्स है, स्कीम्स है इनके लिए, उनका प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन इंश्योर करना है। अब देखिए होता क्या है, मैक्सिमम लोग दलित कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं और रिमोट एरियाज में रहते हैं, तो उन तक चीज़ें पहुंच नहीं पाता है। तो ऐसे एक फेवरेबल एनवायरनमेंट क्रिएट करो, कम्युनिटी अवेयरनेस फैलाओ ताकि उनको पता चले ऐसे ऐसे स्कीम्स हैं उनके बारे में, और उसका प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन भी इंश्योर करो। उन्हें ये समझाना पड़ेगा और भी अलग-अलग लाइवलीहुड्स आप फॉलो कर सकते हो, आपका स्किल डेवलप करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से प्लान है, आपकी कैपेसिटी बिल्डअप कर सकता है, तो ये सब उनको समझाने से, और उनकी जो लैंड राइट्स वगैरह है वो भी इंश्योर करके देना पड़ेगा साथ साथ में। बेसिकली उनकी जो लाइफ है उसको इंप्रूव करने के लिए जो कुछ भी करना चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से वो सबसे पहले करो। इसके बाद जितने भी स्कीम्स है उसका प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन करो, तो अपने आप चीज़ें बदल जाएगा। पर इसके अलावा और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं यही बोलूँगा कि गवर्नमेंट की तरफ से जितने भी ये टॉयलेट वाला स्कीम्स वगैरह आया उसमें कम से कम ये डुअल टैंक वाला सेप्टिक टैंक तो इंश्योर करो भाई। जब ये क्लीन करने का कोई ऑप्शन ही नहीं रहेगा मैनुअल क्लीनिंग का, तब फिर ये काम ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। तो वो सबसे बड़ा पॉइंट हो गया ना, ठीक है। तो आप, आपके जो कमेंट्स है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए उनकी लाइफ इंप्रूव करने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है, ठीक है। तो ये वीडियो मैं इधर बंद कर रहा हूँ। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.